ये परांपरा रही है कि विदान सभा के अद्यक्ष उनका पूरा उनको स्पोर्ट करते हैं पूरा उनका गारजनशिप करते हैं उनको आवसर देते हैं तो हमने भी देवयानी साब से ये रिक्वेस्ट किया है और उन्होंने हमें आस्वस्ट किया है कि मैं एक सिक्षक रहा हूँ इसलिए मैं कोपी में जो लिखा हुआ है उसको देख करके उसमें माक्स दूँगा नहीं कि मैं विद्यार्थी का नाम देख करके तो मैं समझता हूँ कि यह बहुत अच्छी बात उन्होंने कई है और हमें पूरा विश्वास है आम उनको पुना है सुमकाम नहीं देते हैं और हम आसा करते हैं कि वो अपने करतेवियों के निर्वन को बली भाती तरीके से विपक्ष को बराबर आउसर देख करके उसको करते कि यह तो उल्टे-उल्टे काम करेंगे भाईया हास उल्टे काम तो इनसे इनकी बीजेपी से और केंदर सरकार से ओने ही नहीं आप एक बात बताएए एक सुरक्षा में चूक हुई और किस प्रकार से सेंद मारी गई कि कैसे लोग वहां पर गुशगे और जो अफरा तफरी का माहुल हुआ बहे का जो वातावन वा उसमें आगर वहां के एमपीज यह नहीं पूछ सकते कि यह क्यों हुआ इसके उपर क्या कारवाई कर रहे है और आगे यह नहीं हो इसके लिए हमें आस्वस्त कीजिए तो को गुना कर रहे हैं क्या अब इसके बावजूद इनको तो देखो राहूल गांदी दिख रहा है राहूल गांदी से इतने भैगरस्त हैं यह लोग बाग कि आने वाले समय में आप देखना इनकी उल्टी गिंती सुरू हो गई है यह तानासा सरकार के रूप में काम कर रहे है यह जितने भी प्रमप्राय हैं उनको तोड़ने का काम कर रहे हैं नई संसद में जिस प्रकार का यह जो वाकिया हुआ दुरगटना गठी अगर उसके उपर हमारे वहां के MPs सवाल नहीं उठा सकते पूछ नहीं सकते अपनी सुरुक्षा की मांग नहीं कर सकते तो फिर लो सर खतम कर दिया इससे ज्यादा कोई बात नहीं हो सकती है 142-43 MPs को बाड़ निकालना पीछे से बिल लाना उन बिल को पारित कराना यह लोगतंतर का एक तरीके से मजाक है हम सब लोग इसका पूरजोर विरोध कर रहे हैं आज हमारे तमाम जिला कॉंग्रेस कमेटियों की त चुनेवे जनपरतिनीदी MPs हैं चैमेलेज हैं और कोई भी सामाने व्यक्ति भी अगर अपनी बात रखना चाहता तो उसको पूरा आउसर प्रदान करें यह सब चीजें होनी चाहिए जो आभी नहीं हो रही है किसने पहंगा गलत बात है गलत बात है कोई भी कानून अपने हाथ में लेता है कोई भी व्यक्ति इस तरीके की ओची हरकत अगर करता है कि जूता भैक रहा है या कोई दूसरी चीज भैक रहा है यह तो निंद नहीं है हो सकता है हो सकता है बीजेपी का करे करता है या किसका मैं नहीं कहता इसके उपर क्योंकि मेरे संग्यान में नहीं है तो मैं किसी के उपर आरोप नहीं लगाता लेकिन जिस किसी ने भी किया होगा ये जूता फैंकने का काम जो आप बता रहे हैं अगर ऐसा हुआ है तो वो बहुत गलत है निंदनी है हम सब लोग इसके निंदा करते हैं यूँकि ये पवित्र मंदिर है हमारा और जनता की समस्याओं को उठाने के लिए उनके समधान के लिए हमको यहां बेजा गया है और उसी काम में उसी के काम में आना चाहिए अब आप गुनिस को राजस्तान की विदान सबा के लिए आउत की गई है उससे पहले आ जाएगा